योगी जी आपको इसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, चाहे वो अंसारी हो चाहे कोई भी हो, उसके लिए सपोर्ट करे चाहे करे, ऐसे लोगों को सरेआम चौक पे ला करके फांसी देनी चाहिए। मैं फांसी की मांग करता हूं ऐसे लोगों के लिए। और ये क्रिमिनल Mukhtar Ansari, ये क्रिमिनल है और ये क्रिमिनल भी व्हीलचेयर पे नजर आ रहा है, तो इसको भी व्हीलचेयर से उठा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उनका नाम योगी जी है और जो उत्तर प्रदेश की जनता के साथ इसने अंसारी ने अन्याय किया है, लोगों के साथ ठगी की है, जुल्म किया है, वो जुल्म की आवाज़ योगी जी उनको इंसाफ दिलाएंगे, मोदी जी उनको इंसाफ दिलाएंगे और इस कातिल को सख्त से सख्त सज़ा दिलाएंगे। मैं खुद मुस्लिम होकर के पूरी देश की जनता, पूरे देश के लोग आपके साथ हैं और हम लोग चाहते हैं इन्हें सज़ा मिले और आप सज़ा दें, हम आपके साथ हैं।
Mukhtar Ansari की आज मोहाली कोर्ट में पेशी कराई गई है और जिसमें अभी 12 दिन के लिए कवायद टल गई है कि अभी 12 दिनों तक और उत्तर प्रदेश नहीं भेजा जाएगा Mukhtar Ansari को। पर यहाँ देखने वाली बात ये रही कि जब कोर्ट में पेशी हुई Mukhtar Ansari की तो व्हीलचेयर पर नजर आए। ऐसा क्या डर है उत्तर प्रदेश की सरकार से Mukhtar Ansari को जो अचानक से व्हीलचेयर पर आ गई?
देखिए, Mukhtar Ansari एक क्रिमिनल आदमी है और उसको जो पंजाब की सरकार जो उसको सपोर्ट कर रही है, ये बहुत गलत बात है, क्योंकि इससे साफ जाहिर होता है कि Congress जो है क्रिमिनलों को सपोर्ट कर रही है और देश में मोदी और योगी की सरकार है, तो मोदी और योगी की सरकार जो है ऐसे क्रिमिनलों को ढूंढ ढूंढ करके निकाल करके ला रही है। लेकिन कोर्ट भी कब तक शरण देगा, क्योंकि अभी ये केस वहाँ चल रहा है, पंजाब में चल रहा है, तो अभी इसको जल्दी से योगी जी से अपील करूँगा कि इसको जल्दी से जल्दी लाया जाए और इसको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए।
उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने जब अपील लगाई थी तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी कह दिया गया था कि दो हफ्तों में Mukhtar Ansari को उत्तर प्रदेश भेजा जाए, पर अब मोहाली की कोर्ट ने थोड़ा सा और टाइम दे दिया कि 12 दिन में भेजना ही भेजना है Mukhtar Ansari को उत्तर प्रदेश।
देखिए, की माँ कब तक खैर मनाएगी, तो अंसारी की माँ कब तक खैर मनाएगी? बारह दिन और सही, बारह दिन बाद तो आप आओगे योगी जी के चक्कर में, और जो जो आपने लोगों का परिवार नष्ट किया है, परिवार लोगों के साथ गलत किया है, तो आपकी सारी छवि दुर्मिल होगी और आपको जो है मतलब सज़ा तो मिलेगी मिलेगी। बारह दिन और आप मान लो, चलो बारह दिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। तो मैं तो यही कहूँगा कि हमारी जो सरकार है, योगी सरकार के चार साल पूरे हुए हैं और बहुत अच्छे तरह योगी जी ने मतलब उसको निभाया है। तो मैं आदरणीय Yogi Adityanath जी को अपने मोहम्मद शकील सैफ़ी राष्ट्रीय अध्यक्ष Republican Party of India Athawale की तरफ से बधाई देता हूं और साथ ही साथ ये अपील भी करता हूं Pyara Hindustan चैनल के माध्यम से कि जो सच की बातें दिखाता है, सच की जीत दिखाता है, कि योगी जी आपको इसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, चाहे वो अंसारी हो चाहे कोई भी हो, उसके लिए सपोर्ट करे चाहे करे, ऐसे लोगों को सरेआम चौक पे ला करके फांसी देनी चाहिए। मैं फांसी की मांग करता हूं ऐसे लोगों के लिए।
Mukhtar Ansari जिस तरीके से व्हीलचेयर का इस्तेमाल कर रहे हैं, लोगों का कहना है कि ये उत्तर प्रदेश की सरकार का डर है। जिस तरीके से योगी सरकार एक के बाद एक जिस तरीके से गुंडा माफिया इन लोगों के खिलाफ एक्शन ले रही है, तो उन्हीं सब चीज़ों से डर के अब Mukhtar Ansari व्हीलचेयर पे आ गया। सवाल ये भी है सर, क्या क्या ये व्हीलचेयर बचा पाएगी Mukhtar Ansari को उत्तर प्रदेश ना जाने से?
देखिए, व्हील चेयर पे तो हमारी mamata banerjee भी नज़र आ रही हैं, मोदी जी के डर से, योगी जी के डर से, और सबसे ज़्यादा डर तो मोदी जी का है, जो उनकी सभाएं हो रही हैं, जो उनकी सभा में लाखों करोड़ों की भीड़ इकट्ठा हो रही है, तो mamata banerjee भी एज ए मुख्यमंत्री व्हील चेयर पे नज़र आ रही है। और ये क्रिमिनल Mukhtar Ansari, ये क्रिमिनल है और ये क्रिमिनल भी व्हील चेयर पे नज़र आ रहा है, तो इसको भी व्हील चेयर से उठा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उनका नाम योगी जी है और जो उत्तर प्रदेश की जनता के साथ इसने अंसारी ने अन्याय किया है, लोगों के साथ ठगी की है, जुल्म किया है, वो जुल्म की आवाज़ योगी जी उनको इंसाफ दिलाएंगे, मोदी जी उनको इंसाफ दिलाएंगे और इस कातिल को सख्त से सख्त सज़ा दिलाएंगे।
Mukhtar Ansari की वाइफ की तरफ से भी एक बयान आया, उन्होंने कहा है कि मुझे डर है कि मेरे पति को फेक इनकाउंटर में ना मारा जाए। उत्तर प्रदेश की पुलिस और सरकार का इतना ज़्यादा डर बैठा हुआ है इन लोगों में।
देखिए, इन्होंने क्राइम इतना किया है अपने राज में, मायावती के राज में, अखिलेश के टाइम में इन्होंने क्राइम इतना किया, उत्तर प्रदेश की जनता को ऐसे निचोड़ा है और इतने क्राइम किए हैं, तो डर तो स्वाभाविक है कि जिसने कराया नहीं है तो वो डरेगा क्यों। तो इन्होंने कराया है, उनकी वाइफ को पता है कि मेरे हस्बैंड ने इतने इतने केस किए हैं, इतना मैंने जुर्म किया है, तो अब डर तो होना ही है, स्वाभाविक है कि पहली जो सरकार थी वो इनसे मिलकर के चलती थी, मतलब इनकी हो, akhilesh yadav की हो और मायावती की हो, इनकी हो, और आज Yogi Adityanath जी की सरकार है तो उन्होंने अच्छे अच्छे गुंडे मवालियों को एक लाइन पे ला करके खड़ा कर दिया है। और जब उनका डंडा चलता है तो ना उसमें अंसारी दिखता है, ना उसमें कोई और दिखता है, ना धर्म जाति का बंदा होता है। और मैं कहना चाहता हूं कि इसको सख्त से सख्त सजा दी जाए और इसको व्हील चेयर, जैसे mamata banerjee की व्हील चेयर से उठाएंगे, ऐसे ही इसको व्हील चेयर से उठाएंगे।
सपा को लेकर भी बातें ये निकलकर सामने आ रही हैं कि जिस टाइम पे akhilesh yadav की सरकार थी उस टाइम पे भी जेल में काफ़ी ज़्यादा अय्याशी और मौज कराई जाती थी Mukhtar Ansari को।
देखिए, akhilesh yadav जी और मुलायम सिंह यादव जी का तो आप करेक्टर ही पीछे से उठा लीजिए, उनका तो करेक्टर ही इतना अच्छा है कि Mukhtar Ansari का रिकॉर्ड और मुलायम सिंह जी का रिकॉर्ड सेम है। और क्रिमिनल को अगर उनकी सरकार मौज ना कराएगी तो किसको कराएगी। इसलिए Yogi Adityanath की सरकार आने के बाद ये सब लोग आज अपनी छठी का दूध याद कर रहे हैं। आज अगली बार आने वाले समय में योगी जी की दोबारा पाँच साल सरकार बनेगी उत्तर प्रदेश के अंदर, और हमें गली गली घर घर जाकर के अगर मुस्लिम वोटों के लिए भी जाना पड़ेगा, झोली फैलानी पड़ेगी, तो हम लोग योगी जी के लिए जाकर के झोली फैलाएंगे। और योगी जी, आपका ये कदम बहुत अच्छा कदम है कि अंसारी को आपको, मैं तो कहता हूँ उनकी बीवी कह रही है कि इनकाउंटर मुझे डर है, अगर उन्होंने करा है तो इनकाउंटर नहीं, इन पे सऊदी रूल, इन पे अरब का रूल यूज करना चाहिए। जो अगर ऐसे काम करते हैं तो उनको सरेआम फांसी पे लटका करके लोग पत्थर मारते हैं और लोग ही उसका इंसाफ करते हैं। तो योगी जी, आप ऐसा इंसाफ कीजिए जिससे लोग आपके साथ हैं। और मैं खुद मुस्लिम होकर के पूरी देश की जनता, पूरे देश के लोग आपके साथ हैं और हम लोग चाहते हैं इन्हें सज़ा मिले और आप सज़ा दें, हम आपके साथ हैं।
या फिर Mukhtar Ansari की वाइफ है, लोगों की तरफ से तमाम बार ये कहा जा रहा है कि हमें डर है कि इनकाउंटर ना कर दिया जाए, मतलब बार बार पे विकास दुबे का जो इनकाउंटर हुआ था उस चीज़ को दोहराया जा रहा है। सर, अगर सारे उत्तर प्रदेश में से गुंडे मवाली और इस तरीके से माफियाओं को ख़त्म किया जा रहा है तो इस बात से फिर प्रॉब्लम क्यों है?
देखिए, विकास दुबे भी एक क्रिमिनल था और अंसारी भी एक क्रिमिनल है। अगर विकास दुबे के साथ हुआ, वो पुलिस को लेकर के छोड़ करके भाग रहा था, हाथ छुड़ा करके भाग रहा था, Mukhtar Ansari भी अगर भागेगा तो हमारी उत्तर प्रदेश की पुलिस ने चूड़ी नहीं पहनी हुई तो कुछ भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है।
Mukhtar Ansari के बारे में सभी लोगों को पता है कि कितना ज़्यादा खूंखार ये अपराधी है और कितने बड़े बड़े कारनामे इसने कर रखे हैं। उसके बावजूद भी पंजाब सरकार हो या फिर Congress, इन लोगों की तरफ से बचाने की कोशिश क्यों की जा रही थी, क्यों कवायद की जा रही थी? बार बार उत्तर प्रदेश को जब पुलिस उन्हें लेने जाती थी तो बार बार सरकार की तरफ से, जो पंजाब सरकार है उनकी तरफ से कह दिया जाता था कि हेल्थ इशू है, इतना लंबा सफ़र नहीं कर पाएंगे। आखिरकार क्यों बचाया जा रहा था इसे?
देखिए, Congress भी क्रिमिनलों की सरकार है। Congress ने हमेशा मुसलमानों के साथ धोखा किया है और Congress ने बाबरी मस्जिद के लिए भी मुसलमानों के साथ धोखा किया। हमेशा गेट राजीव गांधी ने खुलवाया, नरसिम्हा राव की सरकार में गेट खुला और मुसलमानों से कहा गया कि BJP ने खोला है। तो मैं तो ये कहूँगा कि Congress भी क्रिमिनलों को सपोर्ट करती है, नहीं करना चाहिए। और Congress का आज इसीलिए नामो निशान मिट गया है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप अंसारी साहब, आप अपनी खैर कब तक मनाएंगे, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि अब ये आपके बारह दिन हैं, जो भी है, जैसे आप कर सकते हैं करिए। उत्तर प्रदेश तो देखो आपको और आपके पूरे परिवार को जाना ही पड़ेगा। आप बारह दिन मान लीजिए, अठारह दिन मान लीजिए, बीस दिन मान लीजिए, कब तक हथकंडे अपनाएंगे? उनका नाम Yogi Adityanath और देश के प्रधानमंत्री आदरणीय narendra modi है, जिनकी सरकार है, तो वो क्रिमिनलों को निकाल करके लाएंगे और हर हालत में आपको सज़ा देंगे। आप बारह दिन और आराम कर लीजिए। और मैं तो Congress के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को भी कहूँगा कि आप एक अच्छी छवि के नेता हैं, आपको इन क्रिमिनलों का साथ नहीं देना चाहिए, इनको उठा करके उत्तर प्रदेश सरकार को देना चाहिए।
Mukhtar Ansari को लेकर कोई रूल अपनाती है या फिर इन्हें जेल में इनसे साथ कार्रवाई की जाती है तो क्या Congress की तरफ से हमेशा की तरह फिर से ये बात कही जाएगी कि ये जो सरकार है ये मुसलमानों से नफरत करती है? क्यों इस तरीके का जातिवाद फैलाया जाता है? अगर क्रिमिनल है तो क्रिमिनल को उसकी नज़र से क्यों नहीं देखा जाता कि सिर्फ क्रिमिनल है, इसे हिंदू मुसलमान में ना बांटा जाए?
देखिए, Congress हो या सपा हो या मायावती हो, आज का मुसलमान समझ चुका है Yogi Adityanath जी के साथ, और मुसलमान जो है, देश का मुसलमान उत्तर प्रदेश के अंदर दोबारा सरकार लाएगा और Yogi Adityanath जी को बनाएगा। अब इन सब चीज़ों से उठ गया है मुसलमान और सबको देख लिया है मुसलमानों ने कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इनको इन्होंने यूज़ किया है और आज पूरे देश के मुसलमान योगी के साथ हैं और मोदी जी के साथ हैं।
अगर जितने भी कार्यवाही हो रही है उत्तर प्रदेश में, यही बात मैं फिर से दोहराऊंगी, क्यों हमेशा ये कहा जाता है कि ये सरकार मुसलमानों के खिलाफ है? अगर कोई अपराधी है तो क्या योगी सरकार इस तरीके से छोड़ देती है कि ये हिंदू है तो इसे छोड़ दीजिए या फिर ये मुसलमान है तो इसे पकड़ लीजिए? क्या ये इस तरीके की बातें क्यों की जाती हैं?
देखिए, विकास दुबे हिंदू था तो ब्राह्मण था, उन्होंने, उन्होंने उसमें तो नहीं देखा गया कि ये ब्राह्मण है और अंसारी जी मुसलमान हैं। अगर कोई क्रिमिनल होगा, कोई भी हो, उसको सज़ा तो दी जाएगी। कोई जात पात देख के गोली या पुलिस नहीं देखती कि ये मुसलमान है या हिंदू को लगनी है, मुस्लिम को लगनी है, सिख को लगनी है। अगर क्रिमिनल है वो कोई भी हो, मुस्लिम हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, जो भी है, उसको सज़ा तो दी जाएगी। अंसारी साहब, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि योगी जी का डंडा अब बारह दिन बाद आप पे चलेगा और कोर्ट भी आपको नहीं बचा पाएगी। और आप तैयार रहिए, बारह दिन अपने जो भी है आप याद कीजिए और बारह दिन बाद आपसे मुलाकात होगी हमारे Pyara Hindustan चैनल के साथ। मैं आपसे फिर बात करूंगा और आपके क्रिमिनल केसों के बारे में इतना बड़ा खुलासा होगा, आप देखेंगे और Yogi Adityanath आपको डंडा देंगे।
Thank you sir.